बराइच में आदमकोर बेडियों की तलाश में लगातार सर्चिंग ओपरेशन चल रहा है लेकिन बेडियों की देहशत लगातार बरकरार है क्योंकि इतनी पहरिदारी के बाद भी बेडियों ने शनिवार की रात को दो लोगों पर अटाक किया और अब कल सोमवती अमावस्य क्या है क्या इक बर फिर से वेडिये अमावस की रात को हमला कर सकते हैं इसकी आशंका जताई जा रही है शनिवार की रात को बेडियों का हमला अब क्या 2 सितंबर को भी आदम खोर करेंगे अटेक 2 सितंबर को सोमवती अमावस्य पड़ रही है और अब आशंका जताई जा रही है कि बेडियों का गैंग अमावस्य पर फिर से एक्टिव हो जाएगा क्योंकि भेडियों और अमवस्य की रात का कनेक्शन भी माना जाता है अमवस्य की रात को भेडियों के आक्रामप होने के किस से भी खूब सुने जाते रहे दो भेडियों की तलाश में पूरा प्रशास्निक अमला लगा हुआ है जिन में भेडियों का लंगडा सरदार भी शामिल है एक भेडिया फिर से कैमरे में दिखा है उनकी घेरा बंदी की गई है लेकिन चालाक भेडिये अभी तक चंगुल में नहीं फसे हैं जिससे बहराईच के 35 से ज्यादा गावों में अभी भी दहशक बरकरार है और इसके पीछे की वज़े भी बहुत बड़ी है क्योंकि शनिवार की रात को भी भेडियों ने आतंक मचाया वो अपने खोनी इरादे के साथ आये थे और दो लोगों पर हमला भी कर दिया इन में एक बच्चा और एक बुज़ुर्ग शामिल है लेकिन भेडिये अपने मन्सूबों पर पूरी तरह काम्याब नहीं हो पाए अभी तक भेडिये नौ लोगों को मौत की नीन सुला चुके है वो शनिवार की रात को भी शिकार करने आये थे लेकिन गनिमत रही कि दोनों की जान किसी तरह बच गई शनिवार की रात भेडियों के हमले के आशंका जताई जा रही थी जो पूरी तरह सही साबित होई वाइल्ड लाइफ एक्सपर्स का भी इस पर कहना है कि भेडिये जब कोई शिकार करते हैं तो उनका खाना पचने में दो से तीन दिन लग जाते हैं यानि वो इतना वक्त आराम से निकाल सकते हैं लेकिन अगर टाइम पूरा होने के बाद उन्हें शिकार नहीं मिलता तो भेडिये परिशान हो जाते हैं और शिकार की तलाश में वो अपने ठिकानों से गाओं की तरफ रुख करते हैं और बेहत चालाकी से वो अपने शिकार को ठूंट कर उस पर तूट पड़ते हैं अब भेडियों को लेकर यही आशंका एक बार फिर से बनी हुई है कि वो अमावस्य की रात को फिर से शिकार की तलाश में आ सकते हैं एक भेडिया न्यूजेटीन के कैमरे में कैद हुआ है जो कि इसी जाडियों के बीच आप सिर पहले बाठता हुआ नजार आया है इस दोरान हमारे साथ एक गार साब भी मोजूद है जिसे हम बात करेंगे गार साब किधर गया है क्या था यह भागा है सर आप में पुलपर से जब देखे हैं और हम भी मोटर सेइकल की टार्ट लगाए हैं यहां तक बैनापुरता खेत किया इसी जाड़ी में घुच गया यह कौन सा जानवर था यह भेडिया थी सर लंबी लंबी इतनी बड़ी तो जैसा कि आपने देखा कि जो भेडिया है वो इसी जंगल के बीच घुसा है हम कोशिश करेंगे कि एक बार फिर से जो इस भेडिये को दिखाने की कोशिश की जाए क्योंकि इस इलाके में बीते उग्रो कर आदम खोर बन जाता है और वह अपने सिकार के लिए ग्रामेड छेत्रों में निकल परता है क्योंकि भेडिये को मानब रख्त पिरिया होता है और यह उस दुरगंद को लंबे समय तक नहीं भूल पाता है 29 अगस्त को आदम खोर गैंग का एक भेडिया पकड़ा गया था देकिन गैंग का सरदार अभी तक पकड़ से बाहर है वो छिपा छिपा फिर रहा है तावा है कि यही लंगला भेडिया सबसे ज्यादा खोखार है आम तोर पर भेडियों को इतना उग्र नहीं माना जाता है वाल्ड लाइफ एक्सपर्स भी आशंका जता रहे हैं कि एक भेडिया लंगला हो चुका था जिससे उसे शिकार करने में दिक्कत हो रही थी और इसलिए उसने शिकार के लिए मासूमों को चुना वन विभाग ने भी भेडियों के पदचिनों की पहचान की है जिसमें सामने आया है कि एक भेडिये के पैर में दिक्कत है जिससे वो ठीक धंग से नहीं चल पा रहा और इसलिए वो आसान शिकार ढूंड रहा है भेडियों के मुह में खून लग चुका है और इसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं इतना जरूर है कि भेडिये ज्यादा वक्त तक शांत नहीं बैठे रह सकते जिस तरह अभी तक वन विभाग ने चार भेडियों को पकड़ लिया तो 35 गावों में खुंखार भेडियों का आतंक इस बुलिटिन में फिलाल इतना है लेकिन इसके ठीक बाद आपको दिखाएंगे साइलेंट किलर भेडिये पर हमारी खास पेशकश बने रही हमारे साथ